बिहार पुलिस पर विश्वास का नहीं होना यह स्पष्ट करता है कि इनको सरकार पर भी विश्वास नहीं है। जब सरकार पर विश्वास नहीं है तो सरकार में क्यों बने हुए हैं, यह स्पष्ट करना चाहिए भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को। इस तरह से नफरत की भाषा बोलने वाले लोग हैं, उनको भी वाई प्लस श्रेणी का सिक्योरिटी का दर्जा देना, इसका मतलब ही है कि कहीं ना कहीं नफरत फैलाने वाले को प्रश्रय भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व के द्वारा भी दिया जा रहा है।
लेकिन एक
डीजीपी साहब ने स्पष्ट रूप से कहा कि बिहार पुलिस की व्यवस्था के कारण ही वो लोग बचे।
हम्म,
अब वो डीजीपी साहब के सवालों का जवाब तो दे नहीं पा रहे हैं। कहीं ना कहीं गोल मोल घुमा करके ये लोग सुरक्षा गारद ले करके अपना पर्सनालिटी चमकाने का एक राजनीतिक तरीका अपनाए हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता लोग।
हम्म,
भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को ये बात पता है कि बिहार की जनता उनके नेतृत्व को स्वीकार्यता प्रदान नहीं कर रही है।
हम्म,
कहीं ना कहीं वो जनता के बीच में अपने आप को इग्नोर महसूस कर रहे हैं। जनता उनको पूरी तरह से इग्नोर कर चुकी है। अब अपने ही सुरक्षा व्यवस्था से सवाल खड़ा करके अपने आप को ये प्रमाणित कर दिए कि उनको बिहार की कानून व्यवस्था पर, बिहार की व्यवस्था पर उनको विश्वास नहीं है।
नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अपने बयान में कहा कि बिहार की पुलिस पर जो है वो BJP नेताओं को भरोसा नहीं है, इसलिए जो नेता बिहार के राजनीति में BJP के तरफ से उतने बड़े रेलेवेंट पार्ट नहीं हैं, उनको भी वाई और जेड की सिक्योरिटी दी जा रही है। ये बोलना क्या सर ये दिखाता है कि जेडीयू के तरफ आप लोग हैं और जेडीयू की लड़ाई आप लड़ रहे हैं, क्योंकि एक तरह से सवाल नीतीश कुमार के ही सरकार पर BJP उठा रही है।
देखिए, जेडीयू का मामला नहीं है, मामला है सरकार का।
हम्म,
और सरकार के व्यवस्था पर सरकार में रहने वाले लोग ही विश्वास नहीं करें तो उस पर तो सवाल खड़ा होता ही नहीं है।
हम्म,
क्योंकि जिन नेताओं को वाई प्लस श्रेणी में लाया गया है और जिनको सीआरपीएफ मुहैया कराया गया है, उससे स्पष्ट होता है कि कहीं ना कहीं इन लोगों का बिहार पुलिस पर विश्वास नहीं है।
हम्म,
और बिहार पुलिस पर विश्वास का नहीं होना यह स्पष्ट करता है कि इनको सरकार पर भी विश्वास नहीं है।
हम्म,
जब सरकार पर विश्वास नहीं है तो सरकार में क्यों बने हुए हैं, यह स्पष्ट करना चाहिए भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को।
हम्म, हम्म,
जिस तरह से नेता प्रतिपक्ष ने सवाल खड़ा किया है, उन सवालों का जवाब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के पास नहीं है और भारतीय जनता पार्टी के नेता बगले झांकना शुरू कर दिए हैं।
हम्म, हम्म,
सबसे बड़ी बात यह है कि जो नफरत फैलाने वाले लोग हैं और जिस तरह से नफरत की भाषा बोलने वाले लोग हैं, उनको भी वाई प्लस श्रेणी का सिक्योरिटी का दर्जा देना, इसका मतलब ही है कि कहीं ना कहीं नफरत फैलाने वाले को प्रश्रय भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व के द्वारा भी दिया जा रहा है।
हम्म, लेकिन एक एक उनका भी तर्क है सर कि जब अग्निपथ योजना का विरोध हुआ तो जो प्रदेश अध्यक्ष थे उनके घर को क्षति पहुंचाया गया, डिप्टी चीफ मिनिस्टर के घर को क्षति पहुंचाया गया, तो इसलिए उनका ये तर्क है कि इसलिए हमको जो है सुरक्षा दिया गया। और जो बचोल साहब हैं उनका भी यही तर्क है कि भाई हमें धमकी मिलने लगी।
देखिए, डीजीपी साहब ने स्पष्ट रूप से कहा कि बिहार पुलिस की व्यवस्था के कारण ही वो लोग बचे।
हम्म।
अब वो डीजीपी साहब के सवालों का जवाब तो दे नहीं पा रहे हैं। कहीं ना कहीं गोल मोल घुमा करके ये लोग सुरक्षा गारद ले करके अपना पर्सनालिटी चमकाने का एक राजनीतिक तरीका अपनाए हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता लोग।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को ये बात पता है कि बिहार की जनता उनके नेतृत्व को स्वीकार्यता प्रदान नहीं कर रही है।
हम्म,
कहीं ना कहीं वो जनता के बीच में अपने आप को इग्नोर महसूस कर रहे हैं। जनता उनको पूरी तरह से इग्नोर कर चुकी है और जनता के बीच पुनर्स्थापित होने के लिए ये जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, ये कहीं ना कहीं सुरक्षा गार्ड लेकर के अपनी पर्सनालिटी को चमका करके अपनी राजनीतिक भूमिका को लोगों के बीच दूसरे तरीके से प्रस्तुत कर रहे हैं। ये अच्छी परंपरा नहीं है। इस परंपरा पर कम से कम उस पार्टी को तो विचार करना चाहिए जो सुचिता की बात करती है, जो कहती है कि हम पार्टी विद द डिफरेंस है। पार्टी विद द डिफरेंस का मतलब यही है कि आपको जिस सरकार में बने हुए हैं, जिस सरकार के अंदर शामिल हैं, उस सरकार के ही सुरक्षा गार्ड पर, सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल खड़ा कर रहे हैं। तो इससे भी विडंबना इस राज्य के लिए और लोकतंत्र के लिए क्या हो सकता है, ये समझा जा सकता है।
ठीक है, ठीक है सर, लेकिन ऐसा लग रहा है कि आजकल आज आप लोग को नीतीश जी से कुछ ज़्यादा प्रेम हो गया है। आप डायरेक्ट बोलने से बच रहे हैं नीतीश जी पर। पहले आप लोग हर चीज़ में जो है लाते थे, राक्षस राज, जंगल राज, क्या क्या लाते थे, ये बंद वो बंद, लेकिन अब थोड़ा ऐसा लग रहा है कि आप लोग सॉफ्ट हो गए हैं।
कहाँ सॉफ्ट होने का मामला है? आज भी तो नेता प्रतिपक्ष ने स्पष्ट कहा कि जो लोग जंगल राज जंगल राज का रट लगाया करते थे, उन लोगों ने महाजंगल राज का जो सामने में एरा दिख रहा है वो स्पष्ट रूप से दिख रहा है। और महाजंगल राज वाले लोग अब अपने ही सुरक्षा व्यवस्था से सवाल खड़ा करके अपने आप को ये प्रमाणित कर दिए कि उनको बिहार की कानून व्यवस्था पर, बिहार की व्यवस्था पर उनको विश्वास नहीं है। नीतीश कुमार के प्रति जिस तरह का भाव भारतीय जनता पार्टी के द्वारा दिखाया जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी के प्रति नीतीश कुमार का जो भाव दिख रहा है, इससे ही समझ में आता है कि दोनों कुर्सी कुर्सी का खेल खेल रहे हैं और कुर्सी कुर्सी के खेल में कहीं ना कहीं बिहार की जनता का मुद्दा, जो सुरक्षा व्यवस्था है, जो कानून व्यवस्था है, जो बिहार में महंगाई का मामला है, जो बिहार में नौजवानों को रोजगार का सवाल है, ये सारे सवाल गौण हो गए हैं। इन सवालों को सामने नहीं आने देने के लिए जो भारतीय जनता पार्टी और नीतीश जी कुर्सी कुर्सी का खेल खेल रहे हैं, उस मामले को हम लोग उजागर कर रहे हैं कि देखिए कुर्सी कुर्सी के खेल में बिहार कहाँ जा रहा है।
ठीक है, तो देखिए कि स्थिति ये हो गई है कि अब जो है बिहार पुलिस की बचाव राष्ट्रीय जनता दल कर रही है और BJP जो है अब जो है बिहार पुलिस पर उनको भरोसा नहीं, इसलिए अब वो केंद्र से सुरक्षा मांग रही है। तो कुल मिलाकर के बात यह है कि कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि राष्ट्रीय जनता दल अब जो है नीतीश कुमार के प्रति सॉफ्ट हो गई है और दोनों मिल करके जो है BJP से ही लड़ रही है। फिलहाल Janta Junction आप देख रहे हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।